लखनू यूनिवर्सिटी के प्रोफिसर सेद एहतशाम हुसेन ने सन 1956 में उर्दू भाशा के इतिहास यह उर्दू जबान की तारीख पर एक किताब बच्चों के लिए लिखी थी कल पिछले वीडियो में हमने इस किताब का पहला चैप्टर पढ़ा था आज हम इस किताब का दूसरा चैप्टर पढ़ाएंगे उर्दू जबान की इप्तदा हम जिस आसानी से अपनी जबान बोल लेते हैं उससे बहुत कम ये ख्याल होता है कि इस जबान के बनने और शुरू होने में कितना वक्त लगा होगा क्योंकि कोई जबान अचानक नहीं शुरू हो जाती है धीरे धीरे बनती है मुसल्मान जब यहां आए तो वो कोई न कोई जबान जरूर बोलते रहे होंगे और जिन लोगों में वो आए वो भी अपनी जबान लगते होंगे आने वालों में अरब, एरानी, अफगानी, तुरकिस्तानी, मुगल, हर किसम के लोग थे यहां जिन जिन जगों पर वो लोग गए, वहां अलग अलग जबाने उनको मिली यह तो तुम समझते ही हो, कि जो लोग बाहर से आये थे, वो कम होने की वज़े से यहां के लोगों पर अपनी जबान लाद नहीं सकते थे बल्कि अपनी जूरूरत की वज़े से यहीं की बोली बोलने पर मजबूर थे वो ज़्यादा से ज़्यादा यह कर सकते थे कि यहां की बोलियों में अपने कुछ लवस मिला दें इस तरह कुछ मिलावट हुई मगर असल जबान यहीं की रही पहले पहल मुसल्मान सिंध में आए ये आठवी सदी इस्वी की बात है उन्हें ने सिंध पर कब्जा कर लिया मगर इधर उधर ज्यादा फैल न सकी इसलिए वहां जो नई सिंधी जबान बन रही थी उस पर उनका कुछ असर पड़ा मगर कोई नई जबान नहीं बनी फिर दस्वी और ग्यार्वी सदी में मुसल्मान बड़ी तादाद में दर्रे खैबर के रास्ते से आने लगे और सारे पंजाब में फैल गए और करीब करीब दो सो साल तक इन में और वहां के बसने वालों में मेल जोल बढ़ता रहा इसी असर की वज़े से बहुत से लोगों का ख्याल है कि जिसको हम अर्दू कहते हैं वो पंजाब ही में पैदा हुई ये बात कुछ-कुछ सही है कि शुरू में हमको अर्दू में पंजाबी का असर मिलता है मगर सही बात ये है कि जिस तरह पंजाबी जबान बन रही थी उसी तरह दिल्ली के पास की बोलियों में मिलकर अर्दू भी बन रही थी और जब दिल्ली ही में दारु सल्तनत बन गया तो हर बोली के बोलने वाले वहां आने लगे और बजावार की सब बोलियां एक दूसरे से मिलती जुलती तो थी ही यहां और ज्यादा मेल हुआ इसलिए शुरू में कई असर अर्दू में दिखाई देते हैं दिल्ली और उसके पूरब में जो बोली बोली जाती थी उसको खड़ी बोली कहा जाता है दिल्ली के पास वाली इसी खड़ी बोली ने धीरे धीरे ऐसा रूप धार लिया कि इसमें जुरूरत के मताबक फार्सी, अर्बी, तुर्की लफ से शामिल हो गए और ये फौजों के साथ फैलने लगी यू हम आसानी के लिए कह सकते हैं कि अर्दू जबान खड़ी बोली के अंदर निखर कर ऐसी जबान बन गई जिसमें थोड़े ही दिनों में शेर लिखे जाने लगे और किताबें तयार होने लगी ये जो पहले कहा गया है कि फौजों के साथ दिल्ली के पास वाली बोली हर तरफ पहलने लगी इसका मतलब ये है कि फौज में हर जगा के लोग होते थे उन्हें एक साथ रहना और एक जगा से दूसरी जगा जाना पड़ता है अब अगर वो ऐसी जबाने न बोलें जिससे ज़्यादा लोग समझ सकते हैं तो उनका काम नहीं चल सकता था इसी तरह ताजिर भी जबान अपने साथ ले जाते थे दिल्ली से जो हाकिम दूर दूर भेजे जाते रहे होंगे फिर मधभी काम करने वाले सूफी लोग एक जगा से दूसरी जगा जाते थे और आम लोगों को अपनी बात समझाते थे इसलिए वो जबान जो मरकज में यानी दिल्ली में बोली जाने लगी थी वो फूजों ताजरों हाकिमों और सूफी फकीरों के साथ मुल्क के मुक्तलिफ हिस्सों में पहुँचने लगी इस बात को इस तरह समझा जा सकता है दिल्ली के बात्षा अलाओ दीन खिलजी ने दकनी हिंदोस्तान को जीत लिया और तेरवी सदी में दिल्ली का असर दकन में करनाटक तक और पूरब में बंगाल तक फैल गया थोड़े दिनों के बात जब तुगलक हुकूमत कायम हुई तो जबान के बनने और आम होने के लिए कुछ और वक्त भी मिला और दिल्ली का आसर भी बढ़ा सबसे ज़्यादे दिल्चस्पात ये हुई कि मुहमद तुगलक ने 1227 सीस्वी में अपना दालु सल्तनत दिल्ली से हटा कर देवगरी या दौलत अबाद कर दिया प्रसूर, कारीगर, ताजिर, हाकिम, महकूम, बुढ़े जवान सब शामिल थी या अपना सामान ले गए होंगे या न ले गए होंगे अपनी बोली और अपनी जबान तो ज़रूर साथ ले गए होंगे इस तरह दकिन भी इस बोली का एक मरकज बन गया जो उत्री हिंदोस्तान में बोली जाती थी अभी चौधवी सदी आदी भी नहीं बीती थी कि दिल्ली के सल्तनक कमजोर हो गई और दकिन में एक नई हुकूमत कायम हो गई ये राज, बहमनी राज कहलाया इसी तरह गुज़ात में भी एक अलग राज की बनियाद पड़ी इन जग़ों पर उत्री हिंदोस्तान से सूफी और फकीर गई और आम लोगों की बोली में अपने दिल कीबात कहने लगे इसी जमाने में उत्री हिंदोस्तान की दूसरी जबानों और बोलियों में भक्ती के गीद काये गए और राजाओं की तारीफ में खुब नजमे लिखी गई और तकरीमन तमाम लई जबानों में अदब पैदा होने लगा मुसल्मान हिंदुस्तान में आये थे वो यहीं रह पड़े इसी देश को उन्होंने अपना देश समझा यहीं पैदा हुए यहीं जीए और यहीं मरे यहीं के हालात ने उन्हें बादशाह और फकीर बनाया उन्होंने बादशाही भी की और फकीरी भी बादशाह बनकर भी उन्होंने यहीं की जबान से काम लिया और फकीर बनकर भी यहीं की बोली बोले इस स्लसले में सबसे ज़्यादा अहम नाम अमीर खुसरो का है जो अमीर भी थे, फकीर भी, शायर भी गायक भी, बादशाहों के दोस्त भी और खरीबों के यार भी उन्हों ने फारसी में बहुत सी किताबें लिखी, जिनसे हिंदोस्तान की महबट भूटी पड़ती है मगर उन्हों ने यहां की बोली में जो कुछ लिखा है, वो इसलिए कभी भुलाया नहीं जा सकता कि उस वक्त इस बोली में लिखना आम बात नहीं थी उनकी बहुत सी पहलियां दोहे और गीत अब भी लोगों की जबान पर हैं उस वक्त तक अर्दू की कोई ऐसी शक्ल नहीं बनी थी जिससे हम उसको पहचान ले इसलिए उनकी बोली कभी खड़ी बोली यानि हिंदोस्तानी से मिल जाती है कभी ब्रिजभाशा से और कभी कई बोलियां मिली होती है बहराल अमीर खुस्रो को हिंदी वाले अपना कभी समझते हैं उर्दू वाले अपना शाहर इनकी वो पहलियां परकर तुमको तेरवी और चौजवी सदी की दिल्ली के जबान का अंदादा होगा बाला था जब सबको भाया बड़ा हुआ कुछ काम ना आया खुस्रो कह दिया उसका ना हो बूजो नहीं तो छोडो गाउं दस नारी एक हिनर बस्ती बाहर वाका घर पीट सक्त और पीट नरम मू मीठा तासीर गनू इस तरह उर्दू दिल्ली के गरीब पैदा हुई और निकरने लगी धीरे धीरे मुलक के दूसरे हिस्सों में पहलने लगी शुरू में इसका नाम जबान हिंद, हिंदी, हिंदوी और देल्वी रहा बाद में ज़्यादतर हिंदी के नाम से याद की गई जब दकन और गुझ। मगर हम अपने आसानी के लिए उसे अर्दू ही कहेंगे क्यूंकि और नामों से दूसरी तरह की जबानों का दोखा हो सकता है अब इसके बाद एंदा वीडियो